हेलो दोस्तों, मैं नाम Ajay yadav और आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं ऑथ सिस्टम के बारे में। तो हम लोग क्या करने वाले हैं कि कोर PHP का यूज़ करके एक authentication system यानी कि हम login और Register हम लोग बनाने वाले हैं। तो ये वीडियो बिगनर्स के लिए होने वाली है जिन्होंने अभी जस्ट OOPS प्रोग्रामिंग वगैरह सीखा है। आ, उसके बाद हम लोग ये चीज़ कंटिन्यू कर रहे हैं ताकि हमें थोड़ा बहुत आइडिया आ सके कि हम लोग रियल प्रोजेक्ट के अंदर इस चीज़ को कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं object-oriented programming को। तो हम लोग ज़्यादा एडवांस कॉन्सेप्ट नहीं देखेंगे, हम लोग नॉर्मल एक login और Register जो सिस्टम होता है वो हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ कि एक फोल्डर यहाँ पे मैं क्रिएट कर लेता हूँ जिसका नाम मैं रखता हूँ लेट्स से ऑथ करके। अब इस ऑथ के अंदर हम लोग एक फाइल बना लेते हैं जिसका नाम हम लोग रखते हैं login dot P H P करके। तो login dot P H P. अब इस login dot P H P के अंदर हम लोग क्या करने वाले हैं कि जो भी हमारे PHP के कोड हैं वो हम लोग लिखने वाले हैं। तो यहाँ पर मान लीजिए मैंने एक PHP का यहाँ पे लिखा है इको हेलो करके, ताकि हम लोग देख सकें कि ये चल रहा है या नहीं चल रहा है, राइट। मैं इसको सेव करता हूँ, वापस से हम लोग ब्राउज़र पर चलते हैं और यहाँ पर हम लोग लिखते हैं लोकल होस्ट, और जो हमारा फोल्डर था वो था OOPS, और उसके अंदर हमारा जो OOPS के अंदर फोल्डर है वो है ऑथ और login dot P H P करके। तो यहाँ देखिए हमें हेलो दिख रहा है। ओके, तो अभी हम क्या करते हैं कि एक बूटस्ट्रैप का एक फॉर्म उठा लेते हैं और उसको हम लोग यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर लेते हैं। हम लोग चलते हैं अपने बूटस्ट्रैप 4 के लिए। तो हम लोग यहाँ पे लिखते हैं बूटस्ट्रैप 4 फॉर्म, और यहाँ से हम लोग डब्ल्यू थ्री स्कूल से हम लोग क्या करते हैं कि एक बूटस्ट्रैप का एक login फॉर्म हम लोग उठा लेते हैं यहाँ से। तो यहाँ पर आप नीचे आएंगे तो देखिए बूटस्ट्रैप 4 स्टैक फॉर्म ये आ रहा है हमारे पास। तो हम लोग क्या करते हैं इसको ट्राई इट योरसेल्फ करके और इसके जो भी कोड है वो हम पूरा यहाँ से उठा लेते हैं और इसको अपने login dot P H P के अंदर हम लोग यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं। ठीक है, यहाँ से इसका टाइटल वगैरह हटा देते हैं। तो बूटस्ट्रैप की जगह पे हम लोग लिखते हैं यहाँ पे ऑथ सिस्टम, और यदि हम नीचे जाते हैं तो यहाँ पर हमारे पास login और ईमेल पास ईमेल और password आ रहा है, राइट। तो हम लोग यहाँ पे ईमेल और password के साथ हम लोग login हो सकते हैं। रिमेंबर मी को हम लोग यहाँ से हटा देते हैं, इसको सेव करते हैं। वापस से अगर हम ब्राउज़र पर जा करके अगर हम इसको यहाँ पे एक बार व्यू करके देखें तो हमें कुछ इस टाइप का हमें फॉर्म दिख रहा है। स्टैक फॉर्म की जगह हम लोग यहाँ पे लिख देते हैं login फॉर्म, login फॉर्म, और इस चीज़ को रॉ में डाल देते हैं। तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे डिव क्लास जो होगा रॉ, और जस्टिफाई कंटेंट सेंटर कर लेंगे, है ना। डिव को क्लोज करते हैं और यहाँ पे एक और डिव बना लेते हैं, क्लास कॉल एस एम सिक्स कर लेते हैं।
डिव को क्लोज करेंगे और ये जो फॉर्म की जो भी डेटा है, यहाँ से जो कोड है, इसको उठा करके हम लोग इसके अंदर डाल देंगे, है ना। तो यहाँ पर हमने दो डिव यहाँ पर ऐड कर लिए जो कि रो और कॉल एस एम सिक्स है, ताकि वो सेंटर में आ सके। ये देखिए कुछ इस तरीके से। मार्जिन टॉप ले सकते हैं हम लोग थोड़ा सा, तो यहाँ पर मैं पैडिंग ले लेता हूँ, पैडिंग टॉप फोर पर, और ये देखिए login फॉर्म, ईमेल और password. ओके, एक और हम लोग यहाँ पे एक और बना लेते हैं Register का भी। तो हम लोग यहाँ पे इसी को डुप्लीकेट कर लेते हैं और यहाँ पर डाल दें Register डॉट पी एच पी करके। अब Register डॉट पी एच पी के अंदर क्या होगा कि login की जगह पर हमारा यहाँ पे Register हो जाएगा और एक और हम लोग यहाँ पे ऐड कर लेते हैं एक और इनपुट फील्ड जो होगी हमारे आ, नेम के लिए। तो यहाँ पर डाल देते हैं नेम और टाइप जो होगा वो उसका नेम रहेगा। तो मैं इसको यहाँ पे नेम डाल देता हूँ, सॉरी टाइप यहाँ पे इसका टेक्स्ट रहेगा। ओके ठीक है, आईडी नेम हो गया, एंटर नेम, ये सब कुछ हो गया। तो अब अगर हम यहाँ पे अगर हम Register पे जाते हैं तो देखिए Register फॉर्म, नेम, ईमेल और password, ये तीन चीज़ें हमें मिल गई। ओके परफेक्ट। यहाँ पर हम लोग बटन भी डाल देते हैं ताकि सबमिट के बगल में अगर एक login का भी बटन रहेगा तो हम स्विच कर सकते हैं बार बार इधर उधर जा करके। तो क्या करते हैं कि यहाँ से एक ए टैग बना लेते हैं और एच आर ई एफ के अंदर हम लोग यहाँ पर डाल देते हैं login dot P H P और इसको डाल देते हैं क्लास बटन की, बटन ब्लैक कर देते हैं और यहाँ पे लिख देते हैं कि login इस तरीके से। सेव करते हैं इसको वापस से। अगर मैं यहाँ पर रिफ्रेश करूँगा तो देखिए login बटन आ रहा है। अब हम एक ऐसा ही बटन सेम हम लोग लॉग Register वाले में भी डाल देते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, किसी चीज़ को यहाँ से कॉपी करके आ, हम लोग यहाँ पे login के लिए डाल देते हैं और यहाँ पर हम लोग इसको बना देंगे Register के लिए। तो यहाँ पर login डॉट पी एच पी की जगह हो जाएगा हमारा Register डॉट पी एच पी और यहाँ पे login की जगह हो गया हमारा Register. ठीक, इसको सेव करते हैं। वापस से अगर हम ब्राउज़र पे इसको करते हैं रिफ्रेश, login पे चलते हैं। देखिए login के यहाँ पर सबमिट भी और Register भी है। Register पे अगर आप क्लिक करोगे तो आप Register वाले पेज पे चले जाओगे, login पे अगर आप क्लिक करोगे तो आप login पे। तो ये स्विच होने के लिए थोड़ा ईजी रहेगा एक जगह से दूसरी जगह पे। ओके, अब हम क्या करते हैं कि database वगैरह बना लेते हैं। तो database के अंदर हम लोग यहाँ पे ओपन करते हैं तो यहाँ देखिए फिर local host P H P my admin पे आपको जाना है और यहाँ से आप न्यू पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप एक database आप क्रिएट कर सकते हैं। तो मान लीजिए मैंने यहाँ पे एक database क्रिएट किया ऑथ डी बी करके, है ना, मैंने इसको क्रिएट पे क्लिक किया तो यहाँ देखिए ऑथ डी बी नाम से एक database क्रिएट हो गया। टेबल नेम पूछ रहा है तो टेबल नेम मान लीजिए मैंने यहाँ पे लिखा यूजर्स करके, उसके अंदर फोर कॉलम हो जाएंगे और मैंने यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक कर दिया।
यहाँ पर सबसे पहले आपको आईडी डालनी रहेगी और ये हमारी हो जाएगी, ऑटो इंक्रीमेंट रखना पड़ेगा इसे हमें। तो यहाँ पर इंडेक्स की प्राइमरी की हमें इसको सेलेक्ट करना पड़ेगा और यहाँ पे ऑटो इंक्रीमेंट आपको कर लेना है। फिर आता है आपका नेम, तो जो भी आप नेम डालेंगे और ईमेल और फिर यहाँ पे आपका password. यहाँ पर ये सभी क्या रहेगा, वेर केयर रहेंगे, तो सभी के लिए मैं वेर केयर सेलेक्ट कर लेते हैं। और यहाँ पे जो उसका लेंथ रहेगा वो हंड्रेड हंड्रेड मान लेते हैं, सभी का है हंड्रेड, ठीक है, ओके। आ, सभी को नल कर देते हैं, वैसे नल नहीं रहना चाहिए बट कोई नहीं। सेव करते हैं इसको हम लोग यहाँ पे। तो अभी देखिए एक टेबल हमारे पास यहाँ पे क्रिएट हो गई है जिसकी आईडी हमारी प्राइमरी की होगी, नेम, ईमेल और उसका password, ठीक है, ओके। इसी चीज़ का हम लोग यूज़ करके हम लोग इसके अंदर Register करेंगे एक यूज़र को। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं कि जो हमारा Register वाला पेज है उसको हम लोग यहाँ पे फंक्शनल बना लेते हैं। तो सबसे पहले हम लोग चलते हैं अपने Register डॉट पी एच पी पे। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर action dot P action page dot P H P करके फॉर्म एक्शन के अंदर, तो यहाँ पर हम लोग सबसे पहले यहाँ पे मेथड डाल देते हैं। तो यहाँ पर मेथड हो गया आपका आ, पोस्ट करके, और यहाँ पे हमें सेम पेज पे हमें डालना है, तो इसलिए मैं यहाँ पे डाल देता हूँ Register डॉट पी एच पी करके कि इसी पेज पे हम लोग यहाँ पे Register करने वाले हैं यूज़र को। यहाँ पर टॉप पर हम लोग क्या करेंगे कि PHP के कोड लिखने शुरू कर देंगे। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे PHP इस तरीके से, और यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे कि सबसे पहले चेक करेंगे कि इफ़ इफ़ जो हमारा सर्वर का जो रिक्वेस्ट है, तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे सर्वर, है ना, रिक्वेस्ट मेथड, वो अगर पोस्ट होता है तो ही वो आगे बढ़ेगा यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे कि जो भी आपके पोस्ट के अंदर रिक्वेस्ट आएगी उसको हम लोग एक बार प्रिंट आर करके देख लेते हैं कि हमारे पास सब कुछ रिक्वेस्ट आ रही है या नहीं आ रही है। जो हमारा पोस्ट है उसको हम लोग यहाँ पे प्रिंट कर लेते हैं और यहाँ पे एग्जिट कर लेंगे। इसको सेव करते हैं, वापस से यहाँ पे चलते हैं, इसको करता हूँ मैं एक बार रिफ्रेश। यहाँ पे मैं इसको सबमिट पे क्लिक करता हूँ, at Gmail dot com submit. तो देखिए ये ये डिटेल्स आ रही है हमारे पास, नेम है, ईमेल है और उसका password P S W D करके आ रहा है। मैं यहाँ पे पी एस डब्ल्यू डी की जगह पर डायरेक्ट पूरा password ही लिख लेते हैं, ये हो जाएगा password, यहाँ पर भी करना रहेगा, ठीक है। तो यहाँ तक तो ठीक है, इसको सेव करते हैं। और अभी हमारे पास ये ऑथ सिस्टम यहाँ तक तो आ रहा है, जो भी वैल्यू हमारे पास आ रही है। अब हमें क्या करना पड़ेगा, database हमें क्रिएट करना पड़ेगा, वहाँ पर हमें सब कुछ करना पड़ेगा। तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं कि एक फोल्डर यहाँ पे क्रिएट कर लेते हैं और उस फोल्डर का नाम हम लोग रखते हैं यहाँ पे ऐप करके।
इस ऐप के अंदर हम लोग एक फोल्डर क्रिएट, एक जो फाइल क्रिएट कर लेते हैं जिसका नाम हम रखेंगे database dot P H P करके, ताकि हम लोग database से हम लोग कनेक्ट हो सके सबसे पहले। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे कि एक PHP का PHP की क्लास बना लेंगे जो कि रहेगी database नाम से, तो क्लास database. और यहाँ पे आप जो है प्राइवेट वेरिएबल्स आप जो है बना सकते हैं, जो भी आपका होस्ट रहेगा उसका नाम हो जाएगा इस तरीके से, है ना। तो मैं मल्टीपल यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ। तो प्राइवेट में आपका होस्ट हो गया, आपका डीबी नेम क्या है वो आपको डालना रहेगा, फिर आपका यूज़र नेम क्या है, है ना, database के अंदर, फिर आपका database का जो password है वो क्या है, और फिर आप एक और वेरिएबल आप यहाँ पे बना सकते हो जो कि होगा कनेक्शन के लिए। इसको आपको पब्लिक कर देना है क्योंकि आप जो है कनेक्शन आप कहीं से भी एक्सेस कर सकते हो, और ये प्राइवेट इसलिए ताकि आप ये इसी क्लास के अंदर है, इसको चेंज ना कर पाए। तो जो होस्ट हमारा वो है लोकल होस्ट, और जो डीबी नेम है वो हमारा यहाँ पर है ऑथ डीबी करके, जो कि हमने यहाँ पे क्रिएट किया था, auth DB, right. User name आपका रहेगा रूट बाय डिफ़ॉल्ट, और password भी आपका ब्लैंक रहेगा, और कनेक्शन आपका तो ब्लैंक रहेगा ही, ठीक है। तो यहाँ पे इसको कुछ असाइन करने की ज़रूरत नहीं है। ओके, तो जैसे ही ये हमारी क्लास का एक ऑब्जेक्ट क्रिएट होता है, हम चाहते हैं कि वैसे ही हमारा, वैसे ही हम चाहते हैं कि कनेक्शन हमारा हो जाए database के साथ में। तो यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं कि एक कंस्ट्रक्टर बना लेते हैं, पब्लिक फंक्शन कंस्ट्रक्ट करके, और ये कुछ एक्सेप्ट नहीं करेगा बेसिकली। ये क्या करेगा कि ये डायरेक्ट हमारे पास कनेक्शन करके दे देगा, है ना। तो उस कनेक्शन का कोड आपको यहाँ पे लिखना रहेगा। तो मान लीजिए आपने यहाँ पे लिखा कि this connection, वो भी नल है, है ना। तो ये जो कनेक्शन है वो हमारा ये वाला कनेक्शन है, इसीलिए हमने this keyword से इसको एक्सेस किया है। और उसके बाद आपको ट्राई कैच में डाल देना है इस चीज़ को, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि वो कनेक्शन हो ही जाएगा। तो उसके बाद आपका कहना है कि this connection के अंदर आपको असाइन करना है न्यू पीडीओ करके, है ना। तो पीडीओ के बारे में अगर आपको जानना है तो आप डब्ल्यू थ्री स्कूल से ही आप जान सकते हैं। यहाँ पे अगर आप PHP पे जाएंगे तो यहाँ पे आप database कनेक्शन के अंदर अगर आप देखेंगे ना माई के अंदर, तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा कनेक्शन के लिए। देखिए यहाँ आप नीचे आएंगे तो यहाँ देखिए माई एस क्यू एल आई के साथ में आप कैसे कनेक्ट कर सकते हैं, और यहाँ पे आप देखेंगे पीडीओ के लिए, तो यहाँ पे लोकल होस्ट वगैरह सब कुछ हमने लिखा, और सेम चीज़ हम यहाँ से उठा रहे हैं ये चीज़ें कि ये चीज़ कैसे कनेक्शन हमें यहाँ पे करना है, है ना। आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो मैं क्या करता हूँ कि इसी चीज़ को हम लोग यहाँ से उठा लेते हैं, ट्राई कैच वाला ब्लॉक, इसको मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और इस चीज़ को मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ अपने। ओके, आ, इसको थोड़ा सा हम लोग अलाइन कर लेते हैं। यहाँ पे कनेक्शन आपका पीडीओ करके हो गया। माई एस क्यू आई होस्ट, जो आपका होस्ट है वो जो सर्वर नेम आप यहाँ पर देख सकते हैं, तो ये आपका होस्ट है अपने केस में, तो इसके लिए आपको यहाँ पर लिखना this host साथ में डीबी नेम आपका माई डीबी यहाँ पर ये ऐसे दिया हुआ है, बट हमें क्या करना है कि यहाँ पे अपना डालना है जो कि है डीबी नेम करके, जो कि यहाँ से आ रहा है, है ना, ऑथ डीबी करके, सॉरी यहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक है। और उसके बाद फिर क्या है कि आपका यहाँ पे यूज़र नेम और password है। तो यूज़र नेम के लिए भी आपको दिस यूज़र नेम आपको लगाना रहेगा और यहाँ पर password के लिए भी आपको लगाना रहेगा दिस password इसका, यानी कि जो भी इसका password है उसका जैसे ही कनेक्शन हो जाता है वैसे ही आपको लिखना है कि भाई दिस कनेक्शन, है ना, यहाँ पे आपको लिखना दिस, और ये आपका क्या करेगा कि यहाँ से कनेक्शन करके यहाँ पे इको कनेक्टेड कर देगा। तो इस चीज़ को हटा देते हैं क्योंकि हमें इको करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ओके ठीक है, तो अब ये हमारा database से कनेक्शन हो चुका है यहाँ तक, है ना। अब हम एक और फाइल यहाँ पे क्रिएट कर लेते हैं। तो हमारे पास यहाँ पर Register डॉट PHP के अंदर जैसे ही database हमारा कनेक्ट हो जाता है वैसे ही हमें क्या करना है कि अपने टेबल के अंदर एक एंट्री कर लेनी है, है ना। तो टेबल के एंट्री करने के लिए भी हम एक क्लास बना लेते हैं। उसके लिए हम लोग एक क्लास बना लेते हैं जो कि होगा यूज़र डॉट PHP करके मान लीजिए। और यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं कि PHP यहाँ पे हम लोग इंक्लूड कर लेंगे उसे जो हमारे पास database डॉट PHP करके है। तो यहाँ पर database डॉट PHP हमने यहाँ पे इंक्लूड कर लिया। क्लास बनाई हमने, क्लास का नाम हमने रखा यहाँ पे यूज़र, और इस चीज़ को एक्सटेंड कर लेते हैं database को, है ना। तो जैसे ही इसका हम लोग ऑब्जेक्ट बनाएंगे वैसे ही वो ऑटोमेटिकली database से कनेक्ट हो जाएगा क्योंकि हमने इसके कंस्ट्रक्टर में डाला हुआ है, है ना। ओके, तो जैसे ही हमने यहाँ पे एक्सटेंड कर लिया वैसे ही हम लोग database की सारी चीज़ें हम लोग अब इसके अंदर भी हम लोग यूज़ कर पाएंगे। तो यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं कि सबसे पहले हम लोग इसके टेबल का नाम हम लोग यहाँ पर डिफाइन करते थे डायनेमिकली। तो ये हो जाएगा आपका यूज़र्स, क्योंकि हमने यूज़र्स नाम से हमने यहाँ पर टेबल बनाई थी, अगर आपको याद होगा तो हमने स्टार्टिंग में यूज़र्स नाम से, देखिए यूज़र्स नाम से हमने एक टेबल यहाँ पे बनाई थी। उसी टेबल के लिए हम लोग यहाँ पे एक पर्टिकुलर एक जो है यूज़र्स नाम की एक जो क्लास बना लेते हैं और इसके अंदर हम लोग जो भी चीज़ें हैं उसके अंदर, जैसे कि हमने यहाँ पे आईडी बनाई हुई थी, फिर जो एक नेम फील्ड थी, है ना, और ईमेल और एक password. तो ये तीन चार फील्ड्स हमने वहाँ पे बनाई हुई थी, है ना, इस टेबल के अंदर वही सारी चीज़ें हमने यहाँ पर भी डाल दी है, ठीक है। आ, ओके, तो अब हम क्या करते हैं कि Register जो हमारा एक फंक्शन रहेगा वो हम बना लेते हैं, ताकि जैसे ही यूज़र यहाँ से Register करेगा, यानी कि जैसे ही उसने फॉर्म पे क्लिक किया, हम लोग क्या करेंगे कि इस वाले मेथड को हिट करेंगे और फिर हम इससे बोलेंगे भाई आप यूज़र को Register कर दो, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे ही यूज़र के लिए Register के लिए रिक्वेस्ट जाएगी वैसे ही हम लोग क्या करेंगे कि उसको अपने database के अंदर एक जो है एंट्री करवा देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग उसकी यहाँ पर डेफिनेशन यहाँ पर लिखने वाले हैं, बट उससे पहले हम लोग क्या करते हैं कि यहाँ से यूज़र की जो भी डिटेल्स है उसको हम सबसे पहले यहाँ पर भेज करके एक बार देख लेते हैं। तो यहाँ पर यूज़र की डिटेल भेजने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर यूज़र क्लास आपको यहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी, जो भी Register डॉट PHP के अंदर है। तो उसके लिए आपको यहाँ पर इंक्लूड करना पड़ेगा उसे। तो मैं यहाँ पर करता हूँ इंक्लूड वंस, और यहाँ पे आपका हो जाएगा ऐप, वो ऐप फोल्डर के अंदर है जो कि है user dot P H P करके, ठीक है। आपने इसको इंक्लूड कर लिया। अब आप इसका यहाँ पे ऑब्जेक्ट बना सकते हो। तो मान लीजिए आपने यहाँ पे यूज़र नाम का ऑब्जेक्ट बनाया, न्यू यूज़र करके, इस तरीके से। अब यूज़र, अब यूज़र के नेम के अंदर आपने क्या किया कि जो भी आपका पोस्ट रिक्वेस्ट जो भी नेम आएगी वो आप यहाँ पे डाल दोगे, और सेम चीज़ आप जो है ईमेल के लिए भी करोगे, और यही सेम चीज़ आप password के लिए भी करोगे। ओके, तो थोड़ा सा और देख लेते हैं। तो ये जो हमने ऑब्जेक्ट बनाया है न्यू यूज़र का, उसके पास नेम, ईमेल और password, ये तीन चीज़ें हैं। अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आईडी भी है, नेम, ईमेल और password, है ना। इन तीनों के अंदर हमने क्या किया कि यहाँ से वैल्यू पास कर दी कि इस क्लास के यूज़र का नेम ये है, ईमेल ये है और password ये है हमारे पास, है ना। उसके बाद हमने क्या किया कि हमने चेक किया कि इफ़ जो यूज़र है वो अगर Register हो जाता है तो हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे कि इको कर देंगे कि रजिस्ट यूज़र रजिस्टर्ड, है ना। एल्स में हम लोग क्या लिखेंगे कि यहाँ पर लिख देंगे unable to register user, unable to register user, right. हमने एक क्लास बना दी, उसके अंदर जो भी हमें वैल्यू सेट करनी थी वो हमने सेट कर लिया। यहाँ से हम लोग यूज़र जो हमारा ये वाला ऑब्जेक्ट है उसका हमने Register मेथड हिट किया है। अब वो Register मेथड यहाँ पर है, है ना। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो हमारे पास दिस नेम के अंदर एक वैल्यू मिलनी चाहिए, है ना। तो मैं यहाँ पे एग्जिट कर देता हूँ, इसको सेव करते हैं यहाँ से, है ना। अब मैं इसको हिट करता हूँ एक बार, तो मैं इसको करता हूँ रिफ्रेश। तो ये बोल रहा है कि syntax error unexpected token class इतना ऑनलाइन फोर। ओके, यहाँ पे हम सेमी कोलन लगाना भूल गए। मैं इसको सेव करता हूँ वापस से, मैं इसको करता हूँ रिफ्रेश। तो अभी देखिए ठीक चल रहा है। ओके, यहाँ पर हम लोग कुछ वैल्यू डाल देते हैं। यहाँ पे हम लोग ये डालते हैं एट जी मेल डॉट कॉम और मैं इसको वापस से यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करता हूँ। तो देखिए नेम हमें यहाँ पे मिल रहा है, परफेक्ट। अच्छा, नेम के साथ में आपको यहाँ पर आ, उसका ईमेल भी आपको मिलेगा। तो आपने यहाँ लिखा ईमेल, आप इसको सेव करें। यहाँ पे अगर आप रिफ्रेश करते हैं तो देखिए आपको ईमेल भी यहाँ पे देखने को मिल रहा है। ओके, ठीक है। तो अब हम रेडी हैं इसको database में डालने के लिए, क्योंकि अब हमें यहाँ तक तो हमें डेटा मिल रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं कि अब इसको इंसर्ट करते हैं यूज़र को, है ना। तो हम लोग एक यहाँ पे क्वेरी नाम का एक वेरिएबल बना लेते हैं, उसके अंदर हम लोग इंसर्ट का जो एसक्यूएल का जो कोड है वो हम यहाँ पे लिख देते हैं। तो इंसर्ट इनटू किसके अंदर हम लोग इंसर्ट कर रहे हैं, वो हम कर रहे हैं यहाँ पे दिस डॉट टेबल के अंदर, है ना। तो आपको टेबल नेम जो यहाँ पर है वो आपको यहाँ पे डिफाइन करना पड़ेगा। तो टेबल नेम के अंदर हम लोग इंसर्ट करें, तो इसके बारे में अगर आपको जानना है तो यहाँ पर अगर आप आओगे तो यहाँ पर देखिए इंसर्ट की क्वेरी होगी, इंसर्ट डेटा करके, है ना।
अगर आप इस क्वेरी को अगर आप उठा के देखोगे तो फिर आपको आइडिया आएगा कि हम लोग यहाँ पे किस तरीके से लिख रहे हैं। तो यहाँ पर अगर आप पीडीओ के अंदर अगर आप जाओगे तो यहाँ पर है माई का, और यहाँ पर अगर आप नीचे जाएंगे देखिए पीडीओ करके है। तो यहाँ पर देखिए आप इंसर्ट की क्वेरी कुछ इस तरीके से बनाते हैं, है ना, ये एक तरीका होता है इंसर्ट का। तो यही सेम चीज़ हम लोग क्या कर रहे हैं कि यहाँ पर हम लोग लिख रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। तो हमने क्या किया, इंसर्ट इनटू टेबल नेम, यहाँ पर इसने भी यही किया हुआ, देखिए इंसर्ट इनटू माई गेस्ट करके first name last name email, और फिर उसकी वैल्यूज़ आप यहाँ पे प्रोवाइड कर देते हो। यहाँ पर हमने लिखा है कि इंसर्ट इनटू टेबल नेम हमने यहाँ पे डायनेमिकली हमने उसको प्रोवाइड कर दिया है, और साथ ही हम उसको क्या कर रहे हैं कि अब यूज़र नेम वगैरह हम उसको प्रोवाइड कर देंगे। तो यहाँ पर आगे होगा आपका यूज़र नेम, ईमेल, उसका password, है ना, ये सारी चीज़ें हम लोग यहाँ पे पास करेंगे, और फिर उसकी जो वैल्यूज़ हैं वो हम यहाँ पे उसको दे देंगे कि भाई उसकी वैल्यू यहाँ पर है हमारे पास। तो वैल्यू होगी उसकी यूज़र नेम, उसका ईमेल और फिर उसका यहाँ पे password. इसको क्लोज़ करते हैं यहाँ से, है ना। तो ये हमारे पास एक क्वेरी बन गई। अब हम क्या करते हैं कि एक जो है वेरिएबल बना, बना लेते हैं, लेट्स से कि स्टेटमेंट करके, एस टी एम टी करके, है ना, दिस जो हमारा कनेक्शन है, ओके। अब ये दिस डॉट कनेक्शन क्या है, तो दिस डॉट कनेक्शन आपको याद होगा, तो हमने database के अंदर हमने यहाँ पे एक वेरिएबल बनाया था कनेक्शन करके, और इसी के अंदर हमारे पास पीडीओ का कनेक्शन है, जो भी हमारे database से हम लोग यहाँ पे कनेक्ट कर रहे हैं उसका कनेक्शन आपको यहीं से आपको मिल रहा है ना, दिस डॉट कनेक्शन के अंदर। तो यही सेम चीज़ हम लोग यहाँ पे एक्सेस कर रहे हैं कि जो भी हमारा कनेक्शन है database के साथ में, उसको आप जो क्या करो कि आप जब प्रिपेयर कर लो अपनी इस इंसर्ट क्वेरी को, इसको हम यहाँ पे क्वेरी को पास कर देंगे। और फिर हम लोग आ, क्या करते हैं कि अच्छा हमें इस password के अंदर भी हमें क्या करना पड़ेगा कि उसको हैश करना पड़ेगा, है ना। तो हैश करने के लिए आपको यहाँ पर लिखना है दिस password, उसके अंदर हमें हैश वैल्यू, यानी कि आप जो है एक जो इनबिल्ट फंक्शन आप जो यूज़ कर सकते हैं PHP का, वो है आपका दिस अरे password हैश, और इसके अंदर आप जो है अपना दिस डॉट password पास कर देंगे, और यहाँ पे password डिफ़ॉल्ट करके भी आप जो पास कर सकते हैं कि यहाँ पे आर्गूमेंट के तौर पे, ठीक है, ओके। अब हम क्या करते हैं कि जो भी हमारी स्टेटमेंट है यहाँ पे, उसके अंदर जो भी हमारे पास पैरामीटर्स है उसको हमें बाइंड करना पड़ेगा। तो बाइंड पैरम करके और यहाँ पे नेम हम जो पास कर देंगे, सॉरी यूज़र नेम। तो जो भी हमारा यूज़र नेम है उसकी जगह पे हमें क्या डालना है, यहाँ पर यूज़र नेम है आपका, बट यहाँ पर हमारे पास इसका नेम है, सॉरी यूज़र नेम नहीं है, तो मैं इसको यहाँ पे नेम कर देता हूँ। तो जो भी हमारा नेम है उसके अंदर हम लोग पास कर रहे हैं उसका नेम, और ऐसे ही हम लोग नेम और password भी हम लोग पास कर रहे हैं, ईमेल और password. हम लोग यहाँ पे लिखते हैं ईमेल और इसका हो गया यहाँ पे हमारा password.
ओके, तो ठीक है, ये तीनों चीज़ें हमने यहाँ पे बाइंड कर दी हैं। अब अब हमें क्या करना पड़ेगा कि अब हमें इसको एग्जीक्यूट करना पड़ेगा, है ना। तो आप इसको इफ़ ब्लॉक में डाल सकते हैं कि जो भी हमारा स्टेटमेंट है वो अगर एग्जीक्यूट हो जाता है सक्सेसफुली तो फिर आपको क्या करना है कि रिटर्न कर देना ट्रू, है ना, कि सक्सेसफुली रिटर्न हो चुका है। एल्स में आपको रिटर्न कर देना है फॉल्स, है ना। तो हमने ऐसा क्यों किया, रिटर्न ट्रू और फॉल्स इसलिए किया हमने क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखोगे तो मैं यहाँ पे चेक कर रहा हूँ कि इफ़ Register अगर ये कॉल हो जाता है तो अगर ये फॉल्स रिटर्न करेगा तो वो ये वाला कोड रन करेगा, अगर वो ट्रू रिटर्न करता है तो वो ये वाला कोड रन करेगा, है ना। ओके, ठीक है, तो यहाँ पर हमने ये दोनों चीज़ें हमने यहाँ से उसको रिटर्न कर दिया कि जैसे ही यूज़र अगर रजिस्टर्ड हो जाता है वैसे ही वो उसको ट्रू कर देगा, अदरवाइज वो उसको फॉल्स कर देगा। तो अभी तक तो हमारा कोड बिल्कुल सही चल रहा है यहाँ तक, है ना। इसको सेव करते हैं, ब्राउज़र पर चलते हैं, एक बार टेस्ट कर लेते हैं कि सब कुछ सही चल रहा है या नहीं। तो एक बार फिर से मैं इसको यहाँ पर रिफ्रेश करता हूँ तो देखिए यूज़र रजिस्टर्ड यानी कि हमारा कोड चल गया सक्सेसफुली। मैं इसको यहाँ पर रिफ्रेश करता हूँ तो देखिए आपका नेम आ गया, ईमेल आ गया और यहाँ पर आपका password भी आपका हैश password है, राइट। तो ठीक है, आईडी आपकी आ रही है। तो यहाँ तक आपका यूज़र Register हो चुका है, ठीक है। अब हम क्या करते हैं कि जो भी हमारा यूज़र Register हुआ है उसको हमें एक बार login भी कराना रहेगा, है ना। तो एक बार हम जो login का भी कोड हम लोग सेम तरीके से देख लेते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास है login का कोड, है ना। यहाँ पर हमने यूज़र को Register करा, करवा लिया। एक बार हम लोग login का भी देख लेते हैं। तो मैं क्या करता हूँ कि इसी कोड को सेम यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे login के अंदर भी मैं यहाँ पे डाल देता हूँ, है ना। अब यहाँ पे आपका यूज़र रहेगा, मेथड पोस्ट रहेगा, नेम रहेगा, नेम नहीं है आपके पास, ईमेल है सिर्फ, तो ईमेल और password. और यहाँ पे आप जो है Register की जगह आप जो लिखोगे भाई login हो चुका, user logged in, logged in और अनेबल टू login user, बस इतना सा आपको लिखना है। यहाँ पर आप आएंगे अगर नीचे तो यहाँ देखिए login फॉर्म है, ईमेल आपका जा रहा है, ठीक है, password है, पी डब्ल्यू डी की जगह पे आपको पूरा password ले लेते हैं हम लोग, पी एच डब्ल्यू डी इसकी जगह पे हम लोग कर देते हैं password. ओके, ठीक है, परफेक्ट। यहाँ पे action dot P H P की जगह पे हमें login dot P H P ही लिखना रहेगा बिकॉज हम लोग सेम पेज पर ही हम लोग इसको रीडायरेक्ट कर रहे हैं। तो यहाँ तक आएगा यूज़र और यहाँ से वो login वाले फंक्शन को वो हिट करेगा। तो अभी हमने login वाला फंक्शन यहाँ पे बनाया नहीं है, अगर आप देखोगे यूज़र के अंदर यहाँ पर हमने login वाला फंक्शन नहीं बनाया। तो हम लोग क्या करते हैं कि इसी चीज़ को डबल कर लेते हैं, डुप्लीकेट कर लेते हैं इसी चीज़ को जो अपना Register वाला है, और यहाँ पे इसको हम कर देते हैं Register login करके। हमें क्वेरी यहाँ पे चेंज करनी पड़ेगी। पहले हमारे पास ये इंसर्ट की क्वेरी थी क्योंकि हम लोग database के अंदर डाल रहे थे, इस बार हम लोग सेलेक्ट कर रहे हैं, है ना। तो आपको यहाँ पे सेलेक्ट की क्वेरी आपको यहाँ पे लिखनी पड़ेगी अब। तो उसके लिए आपको यहाँ पे लिखना है सेलेक्ट। मान लीजिए आप सब कुछ सेलेक्ट करें तो आप यहाँ पे स्टार लगा सकते हैं फ्रॉम किस टेबल से आप जो सेलेक्ट कर रहे हैं वो आपने पास कर दिया। वेयर, आप यहाँ पे अब जो वेयर की क्वेरी आपको यहाँ पे डालनी रहेगी, है ना। ये पूरा हम लोग यहाँ से हटा देते हैं इस चीज़ को। तो यहाँ पर आपको डालना है वेयर, जो आपकी वेयर क्वेरी है वो रहेगी आपका नेम या ईमेल आपका जो रहेगा वो रहेगा आपका ये वाला ईमेल, है ना। तो अब इसको आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपको प्रिपेयर कर लेना है, आपको password हैश करने की ज़रूरत नहीं है, तो इस चीज़ को मैं यहाँ से हटा देता हूँ। यहाँ पे जो आप बाइंड कर रहे हो वो सिर्फ आप जो है ईमेल आप बाइंड कर रहे हो, तो इन इन दोनों की हमें कोई नीड नहीं है, तो इन दोनों को मैं यहाँ से हटा देता हूँ। सिर्फ आपके पास यहाँ पे ईमेल रहेगा और फिर आप इस स्टेटमेंट को आप जो एग्जीक्यूट कर दोगे। तो इसको हम बाहर लेके आ जाते हैं और यहाँ पे एक जो रॉ नाम का एक जो वेरिएबल बना लेते हैं कि अगर कोई डेटा अगर वो उसको मिलेगा तो वो रॉ में स्टोर हो जाएगा, है ना। तो ये जो भी हमारी ये स्टेटमेंट है वो हमारी जैसी एग्जीक्यूट होती है वो रॉ में जाती है। अब यहाँ पर हम लोग चेक करें कि जो रॉ है हमारे पास वो अगर होती है, हमारे पास कोई डेटा होता है और साथ ही जो उसका password वेरीफाई कर लेते हैं उसका, तो password वेरीफाई के लिए आप जो दिस डॉट password के अंदर आप जो डाल देंगे और यहाँ पर आप जो है रॉ का जो password है वो भी आप डाल देंगे। तो देखिए password वेरीफाई हम लोग यहाँ पे क्यों यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि हमने ऊपर हमने यहाँ पे लिखा था password हैश का, है ना। तो ये हमारा password को हैश कर देगा, जो कि आप देखोगे कि database में जो भी हमारा password है वो इनक्रिप्टेड password है, है ना, इसको कोई बाहर से नहीं समझ पाएगा। तो इस चीज़ को अगर हमें वैलिडेट करना है तो उसके लिए हमें यहाँ पे password वेरीफाई करके एक PHP का ये एक इनबिल्ट फंक्शन है, जो सबसे पहले आपका दिस डॉट password यानी कि जो यूज़र ने password डाला वो, और जो भी उसको रॉ से जो password मिला यानी कि जो यहाँ से स्टेटमेंट जो ये इस ईमेल के अगेंस्ट में जो password है वो यहाँ पे चेक कर लेगा। अगर वो दोनों मैच कर जाता है तो वो क्या करेगा कि यहाँ पर फिर वो आ, आसानी से उसका रिटर्न कर सकता है कि हाँ भाई यूज़र हमारा लॉग्ड इन हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा स्पेस हम लोग मैनेज कर लेते हैं। ओके, इसको सेव करते हैं और यहाँ पे login है, ठीक है। अब हम चलते हैं वापस से ब्राउज़र पे और हम लोग चलेंगे अपने login वाले पेज पे। यहाँ पर हम लोग सॉरी एक हम यूज़र को Register कर लेते हैं, जिसको हम user user at user dot com और यहाँ हो गया आपका password. इसको सबमिट करते हैं, यूज़र रजिस्टर्ड। login वाले पेज पे चलते हैं, यहाँ पर लिखते हैं हम यहाँ पे user at user dot com और जो उसका password है वो हो जाएगा आपका password. सबमिट करते हैं। ओके, कुछ हुआ नहीं बिकॉज हमने मिस्टेक की हुई है। यहाँ पे मेथड आपको लगाना रहेगा पोस्ट का, तो यहाँ पर देखिए कोई मेथड हमने सेट नहीं किया, तो यहाँ पे मेथड आपको रखना है यहाँ पे पोस्ट का। इसको सेव करना है। वापस से मैं थोड़ा एक बार बैक करता हूँ, इसको करता हूँ रिफ्रेश, फिर से डालते हैं एक बार कि user at user dot com, यहाँ पे आपका password, इसको हम यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करते हैं। तो try to access array offset on value type boolean user 36 पे। ओके, कुछ मिस्टेक है तो वापस 36 पे चलते हैं। यहाँ पर कुछ मिस्टेक बता रहा है वो। ओके ओके तो यहाँ पर एक हमें मिस्टेक देखें तो यहाँ पर जैसे ही वो हमारा एग्जीक्यूट कर देता है उसके बाद वो डेटा फैच नहीं करता है, तो उसको हमें डेटा को फैच करना पड़ेगा। तो यहाँ पर हमें स्टेटमेंट से ही आ, हमें यहाँ पे एक्सेस करना पड़ेगा, वो रहेगा आपका फैच करके, है ना। क्योंकि फिर आपको क्या करना पड़ेगा, जैसे ही आपने स्टेटमेंट आपने रन कर दी उसके बाद आपको यहाँ पे स्टेटमेंट को आपको फैच भी करना पड़ेगा कि क्या चीज़ है। तो एक बार हम यहाँ पे फिर से प्रिंट आर करके देख लेते हैं कि डेटा हमें मिल रहा है या नहीं।
और क्या डेटा मिल रहा है इस रॉ के अंदर। इसको सेव करते हैं, वापस हम लोग ब्राउज़र पर चलते हैं, इसको करते हैं यहाँ पर रिफ्रेश। तो देखिए एक हमें डेटा यहाँ पे मिल रहा है जो कि password ये है हमारे पास, हैश्ड password है और उसका ये चीज़ है। तो ठीक है, अब ये वेरीफाई कर लेना चाहिए, है ना। इसको सेव करते हैं, वापस से अगर मैं इसको यहाँ पे एग्जीक्यूट करता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ, तो ये देखिए user logged in, user login हो चुका है, ठीक है। ओके, तो यहाँ पे Register और जो हमारा login है वो दोनों पेज हमारा चल रहा है, है ना। बट एक चीज़ और हम लोग कर लेते हैं अब कि हम लोग एक और पेज बना लेते हैं जो कि होगा हमारे पास dashboard का पेज, तो ताकि यूज़र को हम लोग वहाँ पे रीडायरेक्ट कर सकें। तो मैंने यहाँ पे एक पेज बनाया dashboard dot P H P करके, और उसके यहाँ पे यही सारा कोड हम लोग उठा करके यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं। इसमें से हमें बहुत सारी चीज़ें नहीं ज़रूरत पड़ेगी, जैसे कि यहाँ पे जो PHP का कोड है उसको हम हटा देते हैं, और यहाँ से फॉर्म की हमें कोई ज़रूरत नहीं है तो हम यहाँ से फॉर्म भी हटा देते हैं। सिर्फ यहाँ पर लिख देते हैं कि यूज़र का dashboard है ये, यानी कि यूज़र dashboard. अब हमें क्या करना पड़ेगा कि जैसे ही यूज़र login होता है उसको हमें यहाँ पर भेजना रहेगा, है ना, उसको मैसेज दिखाने की बजाय। तो हमें यहाँ पे लिखना रहेगा हेडर, और यहाँ पे जो उसका लोकेशन है वो हमें यहाँ पे पास करना रहेगा, जो है login डॉट अरे sorry dashboard dot P H P, ठीक है। इसको सेव करते हैं, यहाँ पर चलते हैं, इसको करते हैं रिफ्रेश एक बार। एक बार फिर से हम लोग यहाँ पे यूज़र की डिटेल डालते हैं, password, सबमिट, ये देखिए यूज़र dashboard, परफेक्ट, ठीक है। तो अब यहाँ पे यूज़र login हो पा रहा है, है ना। बट एक और प्रॉब्लम है, जैसे कि हमने यहाँ पे डाला कि login पेज, तो अब ये login पेज पे आ जा रहा है, है ना। कोई भी आएगा वो dashboard पे चला जाएगा, है ना। हम ऐसा नहीं चाहते, हम ये चाहते हैं कि आ, कुछ थोड़ा सिक्योरिटी भी रहनी चाहिए, है ना। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि आपको सेशन वगैरह स्टार्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं कि सेशन स्टार्ट करने के लिए सबसे पहले हम लोग जैसे ही यूज़र को यहाँ पे Register करते हैं उसकी हम लोग आईडी डाल देते हैं कि दिस आईडी वो हमारे पास क्या है कि यूज़र की आईडी हो जाएगी, यानी कि जो रॉ होता है उसके अंदर से जो आईडी आएगी वो हो जाएगी, ठीक है। और दिस डॉट नेम के अंदर हमारे पास क्या रहेगा कि जो हमारा रॉ है उसके अंदर से नेम हम यहाँ से उठा के डाल सकते हैं। अब दिस डॉट आईडी और नेम के अंदर क्या है वो यहाँ पर आप वैल्यू आप देख सकते हैं, है ना। यहाँ से हम लोग इस चीज़ को यहाँ पे डाल सकते हैं। उसके बाद हम लोग क्या कर सकते हैं कि यूज़र जब login वाले पेज पे जैसे ही यहाँ से login हो के आएगा, हम लोग यहाँ पे सेशन के अंदर कुछ वैल्यू डाल सकते हैं, है ना। तो हमने यहाँ पे डाला सेशन और मान लीजिए उसके अंदर यूज़र की जो आईडी है वो हमने यहाँ पे डाल दी। हमने यहाँ पे लिखा यूज़र आईडी और वो हमने यहाँ पे डाला यूज़र यहाँ से आईडी हो जाएगी उसके, ठीक है। तो अब हमें पता है कि यूज़र की आईडी अगर लॉग्ड इन है, सेशन के अंदर अगर है यूज़र की आईडी, तो इट मीन्स कि यूज़र लॉग्ड इन है। अगर सेशन के अंदर अगर यूज़र की आईडी नहीं होती है तो उस केस में हमें पता चल जाएगा कि यूज़र जो है हमारा लॉग्ड इन नहीं है। ओके, ठीक है। तो अब इसको और हम कैसे अच्छे से यूज़ कर पाएंगे, तो यहाँ पर हम लोग क्या कर सकते हैं कि और फाइल यहाँ पे बना सकते हैं ऑथ के लिए। तो मान लीजिए मैंने यहाँ पे एक फाइल बनाई ऑथ डॉट पी एच पी करके, जो कि एक मिडिलवेयर की तरह अपना यूज़ करेगी एक तरह से। तो यहाँ पे हम लोग PHP का कोड लिख सकते हैं कि इफ़, यहाँ पे सेशन हम लोग स्टार्ट कर देंगे उसका। हम यहाँ पे चेक करेंगे कि इफ़ अगर यूज़र के अंदर अगर सेशन आईडी, अगर वो सेशन आईडी के अंदर अगर यूज़र आईडी अगर उसको नहीं मिलती है तो उसके अंदर क्या करेगा कि वो, वो हेडर के अंदर लोकेशन उसको login dot P H P पे भेज देगा, ठीक है, और यहाँ से वो एग्जिट हो जाएगा। तो ये हम क्या कर रहे हैं कि हम लोग चेक कर रहे हैं कि यूज़र हमारा लॉग्ड इन है या नहीं है। अगर लॉग्ड इन नहीं है तो वो उसको लॉगिन वाले पेज पे भेज देगा, ठीक है। इसको हम लोग क्या कर सकते हैं कि अब यूज़ कर सकते हैं अपने dashboard वाले पेज पे, ठीक है। तो हम लोग चलेंगे अपने dashboard वाले पेज पे और यहाँ पे हमें टॉप पर इसको यहाँ पे इम्प्लीमेंट करना रहेगा। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ PHP, यहाँ पे क्लोज कर देते हैं और यहाँ पे हम लोग उस फाइल को यहाँ पे इंक्लूड कर लेते हैं, इंक्लूड वंस auth dot P H P करके। ओके, ये कलरफुल नहीं आ रहा, मैं इसको दोबारा से ओपन करता हूँ। देखिए, तो अभी हमने क्या किया यहाँ पे कि जैसे ही dashboard वाला पेज लोड होगा, सबसे पहले auth dot P H P load होगी। auth डॉट पी एच पी में आते ही वो क्या चेक करेगा कि वो सेशन स्टार्ट करेगा और फिर वो जो चेक करेगा कि इफ़ जो सेशन है यूज़र का वो अगर सेट नहीं है तो वो उसको login पे भी login पे भेज देगा, है ना। अगर ऐसा अगर होगा तो वो क्या करेगा कि वो उसको dashboard पे ही रहने देगा अगर उसके पास सेशन अगर होगा तो, ठीक है। इसी का एक और जस्ट अपोजिट हो सकता है, बट सबसे पहले हम हम लोग क्या करते हैं कि यहाँ पे dashboard वाले पेज को एक्सेस करने की कोशिश करते हैं, dashboard dot P H P. देखिए ये इसको login पे भेज दे रहा है, है ना। आपने देखा, मैं यहाँ पे लिखता हूँ dashboard dot P H P, मैंने यहाँ पे एंटर किया, ये देखिए ये इसको login पे रीडायरेक्ट कर रहा है। ऐसा इसलिए क्योंकि यूज़र हमारा लॉग्ड इन नहीं है, ठीक है। अच्छा, अभी अगर एक यूज़र अगर लॉग्ड इन हो जाता है यहाँ पर, ओके, अभी भी नहीं हो पा रहा है। आ, एक बार हम लोग चेक कर लेते हैं कि यहाँ पे जो login के टाइम पे सेशन उसका सेट होना चाहिए, user ID session location dashboard, यहाँ पे एग्जिट कर देते हैं।
ख्याल से एक बार हमें dashboard वाला जो कोड है ये auth dot P H P, इसको हमें चेक करना पड़ेगा। तो यहाँ पर हम लोग क्या कर रहे हैं कि इस सेट सेशन यूज़र आईडी अगर नहीं होता तो उस केस में आप login पे भेज दो। ओके ठीक है, समझ में आ गया। ऐसा इसलिए हो रहा है because यहाँ पर हमारा सेशन स्टार्ट नहीं है, आप देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर भी हमें सेशन स्टार्ट करना पड़ेगा। तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं सेशन स्टार्ट, इसको सेव करें, वापस एक बार फिर से आपको login करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे करता हूँ user at user dot com, password submit, देखिए dashboard पे आ गया, परफेक्ट, ओके ठीक है। तो अब यहाँ पे यूज़र हमारा login हो चुका है, बट अगर आप देखेंगे कि मैं अगर वापस से अगर मैं login वाले पेज पे जाना चाहूँ तो मैं यहाँ जा सकता हूँ। ऐसा इसलिए हुआ because यहाँ हमने dashboard वाले पे तो हमने एक मिडिलवेयर की तरह यूज़ कर लिया कि भाई जैसे ही अगर यूज़र अगर login नहीं होता तो आपको उसको रीडायरेक्ट कर देना है, बट हमने login वाले पेज पे ऐसा कुछ भी नहीं किया है ना। तो ऐसा करते हैं कि एक और जो हमने ये ऑथ वाला बनाया ना, ऐसा ही हम लोग एक गेस्ट के लिए बना देते हैं कि यूज़र अगर login नहीं होता है तो उस केस में आपको क्या करना है कि जैसे कि यूज़र अगर सेशन आईडी अगर सेट होती है तो उस केस में आपको उसको dashboard पे भेज देना है, ठीक है। सेशन स्टार्ट रहेगा और ये सेम फाइल हम लोग क्या करते हैं कि यहाँ पे इंक्लूड कर लेते हैं, इंक्लूड वंस, और ये हो जाएगा आपका guest dot guest dot P H P. इसको सेव करते हैं। वापस से अगर हम यहाँ पर आते हैं, मैं इसको करता हूँ रिफ्रेश, तो अब देखिए अब आप login वाले पेज पे नहीं जा पाओगे, है ना, क्योंकि आप लॉग्ड इन यूज़र हो, ठीक है। बट आप dashboard वाले पेज पे जा सकते हो because dashboard वाले पेज पे हमने ऐसा कोड नहीं लिखा है, सॉरी Register वाले पेज पे। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ Register, तो देखिए Register वाले पेज पे आप आ पा रहे हो, है ना। अब यही सेम चीज़ अगर मैं यहाँ पे उठा दूँ कि इस वाले पेज को सिर्फ गेस्ट एक्सेस कर सकते हैं, लॉग्ड इन यूज़र नहीं, और यही सेम चीज़ अगर मैं यहाँ पर डाल दूँ कि भाई इस वाले पेज को सिर्फ गेस्ट इस्तेमाल करेंगे, ना कि लॉग्ड इन यूज़र, तो अब ये इसको रीडायरेक्ट कर देगा dashboard पे, देखिए dashboard पे, है ना। अब यहाँ पर हमें एक लॉगआउट का भी functionality यहाँ पे चाहिए होगा ताकि हम यूज़र को लॉगआउट कर सकें। तो dashboard वाले पेज पे चलते हैं। यहाँ पे क्या करते हैं कि एक बटन क्रिएट क्रिएट कर लेते हैं logout dot P H P, जो अभी हमने बनाई नहीं है। Class B T N B T N dark B T N small कर लेते हैं और यहाँ पे हो जाएगा आपका लॉग आउट करके, ठीक है। इसको सेव करते हैं। अगर आप यहाँ पर रिफ्रेश करेंगे तो आपको यहाँ पे एक पेज मिल जाएगा, बट अभी तक हमने log out dot P H P हमने बनाया नहीं है, तो उसको हम यहाँ पे क्रिएट कर लेते हैं। तो मैं एक फाइल यहाँ पे बना लेता हूँ जो कि है log out dot P H P, और इसके अंदर हम लोग लॉग आउट का भी जो कोड रहेगा वो हम यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं। तो लॉग आउट करने के लिए आपके पास सबसे पहले आपको सेशन स्टार्ट करना पड़ेगा कि जो भी हमारा सेशन है उसको हमें रीसेट करना पड़ेगा, है ना। तो ये इसके अंदर हम लोग क्या करते हैं कि एक एम्प्टी एरे डाल देते हैं यहाँ पे, और यहाँ पे सेशन डिस्ट्रॉय, ओके, और फिर हम उसको क्या करेंगे रीडायरेक्ट कर देंगे location login dot P H P के ऊपर, ठीक है। तो जैसे ही यूज़र लॉग्ड आउट होता है उसको हम क्या कर रहे हैं कि उसको हम भेज दे रहे हैं वापस से login dot P H P पे। इसको सेव करते हैं हम लोग, यहाँ पे करते हैं लॉग आउट, देखिए login dot P H P पे। अब ये dashboard पे नहीं जा सकता, राइट। अब ये login पे इसको रीडायरेक्ट कर रहा है। देखो सबसे पहले आपको login होना पड़ेगा, तो login होने के लिए आपको लिखना है user at user dot com और आप यहाँ पे डाल सकते हैं यहाँ पे password और यहाँ पे आप सबमिट पे आप क्लिक कर सकते हैं। अब देखिए अब आप dashboard पे आ गए। अब यहाँ पे आप यूज़र की डिटेल भी आप यहाँ पे डाल सकते हैं। तो यूज़र की डिटेल लाने के लिए आपको क्या करना रहेगा कि जैसे ही आप यूज़र को login कर रहे हो, जैसे कि अगर हम चलें अपने यहाँ पर, तो यहाँ से हम लोग क्या करें कि this dot user name हम लोग यहाँ पे पास कर रहे हैं। अभी मान लीजिए आपने उसका ईमेल भी आपने यहाँ पे पास कर लिया, ईमेल आपको स्टार्टिंग में मिल जाएगा, तो उस चीज़ को आप यहाँ पे सेशन के अंदर डाल सकते हो, ठीक है। तो आप यहाँ पे डाल दोगे कि भाई सेशन के अंदर जो यूज़र का जो नेम है वो क्या है, है ना, इस तरीके से यूज़र नेम इस तरीके से, है ना। और ये नेम आप यूज़ कर पाओगे फिर अपने dashboard वाले पेज पे यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग dashboard वाले पेज पे हैं, तो यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं कि यूज़र की जो डिटेल है उसको हम लोग यहाँ पे प्रिंट करने की कोशिश करते हैं। तो आप यहाँ पे इको कर सकते हो, है ना। आप यहाँ पे डाल सकते हो कि सेशन के अंदर जो आपका यूज़र नेम है वो आप यहाँ पे आप प्रिंट कर दो। आप इसको सेव करें, वापस से मैं इसको करता हूँ रिफ्रेश। बोल रहा है कि अनडिफाइंड की user name, okay user ID होगी बिकॉज हमने शायद login करने के बाद हमने सेट किया था। तो यहाँ देखिए यूज़र की आईडी दो आ रही है, है ना। तो आप यहाँ पे नेम भी आप कर सकते हैं, जैसे कि मैं इसको लॉग आउट करके आपको दिखाता हूँ। तो आप यहाँ पे लिखेंगे कि user at user dot com password submit, देखिए यूज़र आ रहा है उसका नाम, है ना। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, आप जो यूज़र की डिटेल भी आप डाल सकते हैं, आ, जो जो आप डिटेल चाहें, आप ईमेल डालना चाहें तो आप वो भी डाल सकते हैं। इसी तरीके से सेशन के अंदर आप रख सकते हैं सभी डिटेल्स। ओके, एक चीज़ और यहाँ पे प्रॉब्लम है, जैसे कि अगर मैं Register पे जाता हूँ तो मैं यहाँ पे क्या कर सकता हूँ कि जो यूज़र अभी हमने Register किया था user at user dot com, अगर आप database के अंदर जाएंगे, यहाँ पे करिए रिफ्रेश, यहाँ देखिए user at user dot com हमने ऑलरेडी यहाँ पे Register किया हुआ है, इसको आप दोबारा Register कर पाओगे। तो आप यहाँ पे लिखोगे user user at user dot com और आप यहाँ पे डाल सकते हो password, आप इसको सबमिट कर सकते हो, है ना। यूज़र रजिस्टर्ड दोबारा से हो गया और Register, ये देखिए, है ना। बट ऐसा नहीं होना चाहिए, राइट। हम इस चीज़ को यहाँ पे प्रिवेंट कर सकते हैं। अब इसको प्रिवेंट करने के लिए आपको क्या करना रहेगा कि user dot P H P के अंदर ही एक बार और चेक करना पड़ेगा आपको कि क्या यूज़र ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है या नहीं करता है, ठीक है। तो उसके लिए आप क्या करोगे कि आप यहाँ पर आओगे user dot P H P के अंदर और यहाँ पर इंसर्ट करने से पहले आपको क्या करना रहेगा कि एक और क्वेरी आपको यहाँ पे रन करनी पड़ेगी। तो मैं क्या करता हूँ कि यहाँ पे आ, इस पूरे कोड को यहाँ से उठा लेता हूँ, यहाँ पे हम पेस्ट कर लेते हैं। तो इंसर्ट इनटू की जगह पे हम लोग यहाँ पे चेक कर रहे हैं, है ना, सेलेक्ट कर रहे हैं। तो सेलेक्ट वाली क्वेरी हमने यहाँ पे लिखी हुई थी, आप यहाँ पर ध्यान देंगे तो ठीक है। तो इसी चीज़ को आप यहाँ से उठा सकते हैं, तो आप इसको यहाँ से कॉपी कर सकते हैं, या फिर ऐसा करते हैं कि हम लोग इसी चीज़ को हम लोग यहाँ से कॉपी कर लेते हैं, है ना, एग्जीक्यूट करने वाला, इसको हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पे इस चीज़ को हम यहाँ से रिप्लेस रिप्लेस कर देते हैं। अब हम क्या करें कि सिलेक्ट कर रहे हैं टेबल नेम में से ईमेल हमारे पास वही, अगर ईमेल अगर हमें मिल जाती है, है ना, तो हम लोग क्या करें कि यहाँ पर इफ़ स्टेटमेंट जो है वो उसका रो काउंट कर लेगा, अगर वो ग्रेटर देन अगर जीरो से होता है तो वो उसको रिटर्न फॉल्स कर देगा, है ना, बिकॉज यूज़र ऑलरेडी एग्जिस्ट, है ना। अभी आपको आइडिया आ गया होगा कि यहाँ पर हम लोग क्या कर रहे हैं कि क्या यूज़र ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है या नहीं करता इस ईमेल आईडी से। अगर एग्जिस्ट करता है तो वो उसको नीचे नहीं जाने देगा, है ना। अगर अगर एग्जिस्ट नहीं करता है तो उसको Register होने की अनुमति दे देता है वो, ठीक है। तो ये हमारा कोड अब ठीक है। अब हम क्या करते हैं, एक बार फिर से इसको रिफ्रेश कर लेते हैं और एक बार फिर से हम लोग वही सेम यूज़र डालने की कोशिश करते हैं। तो हमने यहाँ पर डाला user, user at user dot com और यहाँ पर हमने डाल दिया password. अब मैं इसको यहाँ पर सबमिट करता हूँ, देखिए अनेबल टू Register यूज़र, और ऐसा इसलिए हुआ बिकॉज हमने यहाँ पे फॉल्स रिटर्न किया हुआ है। ये उसको एक, एक ईमेल आईडी मिल गई इसी नाम से, तो इसकी वजह से उसने उसको रिटर्न फॉल्स कर दिया, है ना। अब आप क्या कर सकते हैं कि ये जो अनेबल टू Register यूज़र आ रहा है, अगर आप ये देखोगे तो हम लोग यहाँ पे क्या कर रहे हैं, हम लोग सीधा इको कर रहे हैं, है ना। इस चीज़ को आप एक एरर नाम से एक वेरिएबल ले सकते हो और उसके अंदर आप ये स्टोर करके आप यहाँ पे आप उसको शो कर सकते हो, ठीक है। तो ये आपके लिए एक होमवर्क टाइप का रहेगा, ये आप अपने आप से करिए। आप क्या करें कि यहाँ पर आप एक वेरिएबल बनाएं और उस वेरिएबल के अंदर फिर आप उसका स्टेटस आप यहाँ पे मैनेज कर सकते हैं। तो अगर एरर होगा तो उस केस में यहाँ पर एरर नाम के वेरिएबल के अंदर आप वो चीज़ यहाँ पे आ, सेट कर दोगे और यहाँ पर नीचे आप नेम से पहले या फिर Register फॉर्म के नीचे आप यहाँ पर उस वेरिएबल की जो भी वैल्यू होगी उसको आप यहाँ पे आप प्रिंट कर सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से क्या होगा कि आपके एरर हैंडलिंग भी यहाँ पर काफ़ी हद तक हो जाएगी, ठीक है। आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। यदि इस रिलेटेड कोई क्वेश्चन आपके मन में तो आप कमेंट सेक्शन में लिखिए, मैं उसका जो जवाब दूंगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।